नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ हैं और अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम डायबिटीज़ के बारे में जानकारी लेंगे। देखिए, जब भी किसी को डायबिटीज़ होता है, शक्कर की बीमारी होती है, तो उन्हें मालूम होता है कि उन्हें शक्कर कम खानी है या फिर शक्कर से बनी हुई जो भी मीठी चीज़ें हैं उनका सेवन कम करना है, ये उनको मालूम होता है। लेकिन दोस्तों, ऐसी भी कोई चीज़ें होती है, ऐसे भी कोई पदार्थ होती है और ऐसे कुछ लाइफस्टाइल में आपकी चीज़ें होती है जो आप कर रहे हैं, उसके कारण भी आपके ब्लड में जो शुगर लेवल है वो बढ़ते रहता है। काफ़ी सारे लोगों को ये सब चीज़ें मालूम नहीं होती, डाइट में आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है। जैसे कि लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि मीठी चीज़ें अवॉइड करते हैं, लेकिन अगर आयुर्वेद के मुताबिक अगर आप देखेंगे तो जो मीठा नहीं है ऐसे भी कुछ चीज़ें हैं जो डायबिटीज़ बढ़ाने में कारणीभूत होती है। तो ऐसी चीज़ों के बारे में हम जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं। तो ऐसी चीज़ें कौन सी है और उससे आपको कैसे अवॉइड करना है, इसके बारे में पूरी जानकारी हम लेंगे। देखिए दोस्तों, आजकल बहुत सारे लोगों को डायबिटीज़ है। ऐसे अभी बोला जाता है कि भारत देश यह डायबिटीज़ का कैपिटल हुआ है। आपके घर में भी काफ़ी सारे लोगों को शायद डायबिटीज़ होगा। तो ऐसे समय पर हमें डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखने के लिए क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, उसका सही ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, उसकी सही जानकारी हमें होनी चाहिए। तो इसी के बारे में आपको मैं सात टिप ऐसे देने वाला हूँ जिसे आप डेफिनेटली फॉलो करें, उससे आपकी जो ब्लड शुगर है वो कम रहने में आपको निश्चित ही फ़ायदा होगा। देखिए दोस्तों, पहले तो चरक संहिता, ये जो आयुर्वेद का ग्रंथ है, उसमें प्रमेह करके एक व्याधि का बात की गई है, व्याधि की जानकारी दी गई है। प्रमेह, जो प्रमेह का जो निदान है, प्रमेह का जो एक्सप्लेनेशन वहाँ पे दिया गया है, उसका रिलेशन डायबिटीज़ से होता है। और चरक संहिता में पहला कारण डायबिटीज़ होने का या फिर प्रमेह होने का बताया गया है, वो है आस्या सुखम। आस्या सुखम माने एक ही जगह पर लगातार बहुत देर तक बैठे रहना। अभी देखिए, काफ़ी सारे लोगों का काम होता है कि उन्हें बैठे रहना पड़ता है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, उसके ऊपर उनको काम करना पड़ता है। सुबह में आठ से रात को आठ तक उनकी ड्यूटी होती है। तो एक ही चेयर पर वो दो दो तीन तीन चार चार घंटा ऐसे ही बैठे रहते हैं, अपना काम करते रहते हैं। तो ये सब चीज़ें जो होती है ना, इससे क्या होता है, इससे आपके ब्लड में इंसुलिन की सेंसिटिविटी कम होती है और उसके वजह से डायबिटीज़ होने की संभावना होती है। और जो भी व्यक्ति है जिन्हें डायबिटीज़ है और वो एक एक ही जगह पर बहुत देर तक अगर बैठ रहे हैं तो उनकी जो शुगर है, ब्लड शुगर है, वो कम नहीं होती। आयुर्वेद के दृष्टिकोण से अगर हम देखेंगे तो जो भी व्यक्ति है वो एक ही जगह पर स्थिर बैठता है तो उसके शरीर में कफ दोष बढ़ता है।
और जो हमारे पांच वायु होते हैं, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान, उसमें से अपान वायु हमारा बिगड़ता है। तो इन चीज़ों के वजह से क्या होता है, जो ब्लड में शुगर होती है वो भी बढ़ती है, प्रमेह भी बढ़ता है। तो प्रमेह का पहला जो आपको अवॉइड करना चाहिए, पहली चीज़ जो अवॉइड करना चाहिए वो आपको एक ही जगह पर एक घंटे से ज़्यादा आपको नहीं बैठना है। आपको क्या करना है, जैसे ही एक घंटा हो गया तो आपको थोड़ा सा उठना है, घूमना है और वापस बैठ के अपना काम जो है वो चालू करना है। तो ये जो पहली टिप है वो आप हमेशा ध्यान में रखिए, बहुत ज़्यादा टाइम तक एक ही जगह पर स्थिर न बैठे। अभी दूसरी टिप आपको मैं बताता हूँ, वो है कि आपको पानी ज़्यादा मात्रा में पीना नहीं है। अभी देखिए, जो प्रमेह व्याधि Ayurvedshastra में बताया गया है उसमें कफ दोष अधिक होने के वजह से यह व्याधि होता है, ऐसे बताया है। अगर पानी आप देखेंगे ना तो पानी इसका जो तासीर होता है, इसकी पानी की जो प्रकृति होती है वो शीत होती है, पानी ये ठंडा होता है। और Ayurvedshastra में ऐसे बताया है कि पानी ये पचने में भी भारी होता है। जैसे कि आप पानी पिएंगे तो वो सीधा आपके ब्लड में नहीं जाएगा, उसे भी डाइजेस्ट होना पड़ता है, उसे भी डाइजेस्ट होने की जो भी प्रक्रिया है उससे गुजरना पड़ता है और बाद में वो ब्लड में जाएगा और फिर उसके बाद किडनी में जाके फ्लश आउट होगा। अभी क्या है कि बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि आप बहुत सारा पानी पियो, जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे उतना ज़्यादा आपका पेशाब होगा और आपके शरीर के जो भी दोष है वो सब निकल जाएंगे। लेकिन मैं आपको बोलता हूँ दोस्तों कि बहुत सारे पेशेंट हमें ऐसे देखने में मिलते हैं जिन्हें डायबिटीज़ है, थायराइड है और वो बहुत सारा पानी पीते रहते हैं, उसके वजह से उनके शरीर में सूजन आती है, उन्हें अम्लपित्त या फिर एसिडिटी की शिकायत होती है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए कि आपको पानी जो है वो आपके शरीर का रिक्वायरमेंट कितना है उसके हिसाब से पीना चाहिए। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि आप पानी मत पीजिए, आपको पानी पीना चाहिए, लेकिन आपको पानी बहुत ज़्यादा भी नहीं पीना चाहिए और आपको पानी बहुत कम भी नहीं पीना चाहिए। अभी आपका जो वर्किंग शेड्यूल है वो कैसा है, आप हार्ड वर्क कर रहे हैं या फिर बैठकर काम कर रहे हैं, आपका चलना फिरना ज़्यादा हो रहा है क्या, आपका जो प्रदेश है जहाँ पे आप रह रहे हैं वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, गर्मी है, गर्मी नहीं है, गर्मी की वजह से आपको पसीना ज़्यादा आ रहा है क्या, पेशाब आपको कितना हो रहा है। तो ये सब चीज़ें अगर आपको आप देखेंगे और उसके हिसाब से अगर आप पानी पिएंगे तो आपको बेटर रहेगा। ज़्यादा करके क्या है कि आपका जो प्यास होता है, जैसे ही हमें थोड़ा टाइम के बाद प्यास लगती है, तो जितना हमें प्यास लगता है उतना ही हमें पानी या पीना चाहिए। तो ये दूसरी टिप डायबिटीज़ के लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पानी जो है वो आप सफिशिएंट क्वांटिटी में पीजिए, ज़्यादा भी मत पीजिए, कम भी मत पीजिए।
अभी मैं आपको तीसरी टिप देना चाहूँगा कि जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपके डाइट में ज़्यादा प्रमाण में नहीं होने चाहिए। अभी डेयरी प्रोडक्ट्स में देखिए, जो दूध है, दही है, पनीर है, चीज़ है, बटर है, ये सब चीज़ें जो है ना, इसे आपको रोज़ नहीं खाना है। मैं ऐसे नहीं बोलूँगा कि आपको पूरा बंद करना है, लेकिन कुछ लोग रहते हैं कि रोज़ दूध पीते हैं, कुछ लोग रहते हैं रोज़ चीज़ खाते हैं, रोज़ बटर खाते हैं, कुछ लोग रहते हैं पनीर बहुत सारा खाते हैं, कुछ लोग दही रोज़ खाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये ये आपके लिए अच्छी नहीं है। ये सब चीज़ें भी क्या करती है, शरीर में कफ दोष बढ़ाती है। ये सब चीज़ें ठंडी होती है, गुरु होती है, स्निग्ध होती है, क्लेद कारक होती है, दही तो अभिसंधि होता है। तो इसके कारण अपने शरीर में कफ दोष बढ़ता है और जैसे ही आपके शरीर में कफ दोष बढ़ेगा और अगर आपको डायबिटीज़ पहले से है तो आपकी शुगर भी बढ़ेगी। तो ये चीज़ आप देखिए कि अगर आप ज़्यादा मात्रा में डेली डेयरी प्रोडक्ट्स अगर आप खा रहे हैं, दूध पी रहे हैं, तो इसे आप थोड़ा सा कम करिए। हफ्ते में एक बार दो बार अगर आप ले रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन रोज़ मत लीजिए। और दूसरी चीज़ भी क्या है कि हमें जो दूध मिलता है उसका जो क्वालिटी है वो भी इतना अच्छा नहीं है। आप देखेंगे तो जैसे कि जर्सी गाय होती है और उसको इंजेक्शन वगैरह दे के दूध निकालते हैं, देसी गाय का दूध भी हमें मिलता नहीं, काफ़ी जगह पे मिलता नहीं है। तो ये सब चीज़ें आपको देखनी चाहिए। दूध आपको कम प्रमाण में लेना चाहिए। देसी गाय का भी दूध अगर मिलता है ना तो भी आपको ज़्यादा नहीं लेना है। अगर आपको डायबिटीज़ है, आपको दो तीन प्रकार की शुगर की दवाई चालू है, इंसुलिन का इंजेक्शन चालू है, तो आप रोज़ मत लीजिए। अगर आपको वीकनेस है, समझो आपको वीकनेस, कमजोरी अगर आपको लग रही है, तो कुछ दिन तक आप लीजिए, दस दिन, पंद्रह दिन या फिर एक महीना लीजिए, उसके बाद आप बंद कर दीजिए। तो ये चीज़ आप हाँ ज़रूर ध्यान में रखिए कि डेयरी प्रोडक्ट्स जो है वो आपको कम से कम लेने हैं। उसमें से कुछ ऑप्शन है कि जो आप डेयरी प्रोडक्ट्स ले सकते हैं, माने इसमें अपवाद है, जैसे कि घी आप देखेंगे तो घी आप खा सकते हैं, डायबिटीज़ में घी आप खा सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में, एक चम्मच या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो चम्मच ऐसे आप घी खा सकते हैं। छाछ आप पी सकते हैं, छाछ भी डायबिटीज़ के लोगों को अच्छा फ़ायदा होता है। छाछ जो रहता है ना वो उष्ण होता है और शरीर में कफ और वात इसको कम करता है, तो छाछ आप ज़रूर पीजिए। इसके बाद मैं आपको आगे की टिप दूंगा कि डायबिटीज़ के लोगों ने बेकरी प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो थोड़े अवॉइड करने चाहिए। अभी आप देखेंगे कि 10-15 साल पहले जो बेकरी के स्टोर्स होते थे वो इतने ज़्यादा नहीं दिखते थे। अभी आप देखेंगे तो एक दो बिल्डिंग छोड़ने के बाद एक बेकरी स्टोर है। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण माने पब्लिक का डिमांड भी ज़्यादा है, लोग बहुत सारा बेकरी प्रोडक्ट्स खा रहे हैं और उसके कारण ही स्टोर बढ़ रहे हैं, स्टोर्स की संख्या भी बढ़ रही है। अभी जो भी बिस्किट्स है, ब्रेड है, पाव है, टोस्ट है, ये सब केक है, पेस्ट्रीज़ है, ये सब जो बेकरी प्रोडक्ट्स जो है ना, इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। और आयुर्वेद के दृष्टिकोण से अगर हम देखेंगे तो ये सब पिष्टमय पदार्थ होते हैं, पचने में बहुत भारी होते हैं और इसके वजह से भी शरीर में शुगर ये बढ़ती रहती है। तो आप बेकरी प्रोडक्ट्स अगर रोज़ खा रहे हैं तो उसको आप अवॉइड करिए। बीच में कभी-कभी अगर आप खा रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप खा सकते हैं। उसके बाद डायबिटीज़ के लोगों के लिए अगली इंपॉर्टेंट टिप है, वो है नींद प्रॉपर लेना। अभी देखिए क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को रात को नींद बरोबर आती नहीं है, रात को लेट सोते हैं या फिर नींद बरोबर आती नहीं है, उसके वजह से दिन में सोते हैं, खाना खाते हैं फिर उनको नींद आती है, फिर दो दो तीन तीन घंटा वो लोग सोते हैं। तो ये चीज़ जो है ना, ये चीज़ भी डायबिटीज़ के लोगों के लिए अच्छी नहीं है। आपको तो प्रॉपर नींद होनी चाहिए, रात को आपको छः सात घंटा प्रॉपर नींद आनी चाहिए और आपको दिन में नहीं सोना है। दिन में अगर आप सोएंगे, दोपहर को खाना खाने के बाद अगर आप सोएंगे या फिर आप सुबह में लेट उठेंगे, सुबह में अगर आप आठ बजे, नौ बजे, दस बजे ऐसे उठते हैं तो क्या होता है, शरीर में कफ और पित्त दोष बढ़ता है, शरीर में अभिसंध निर्माण होता है, शरीर भारी हो जाता है, आलसी हो जाता है और उसके कारण भी शरीर में शुगर जो होती है या फिर डायबिटीज़ जो होता है वो बढ़ते रहता है। तो आपको नींद रात को ही लेनी चाहिए प्रॉपर से। अगर आपको प्रॉपर रात को नींद नहीं आ रही है तो आप नज़दीक के आयुर्वेदिक वैद्यों से मिलिए, उनसे कुछ दवा लीजिए, शिरोधारा जैसे पंचकर्मा उपचार है वो करिए, लेकिन नींद आप प्रॉपर करिए। आपकी नींद अगर आपकी बिगड़ेगी तो आपको दिन में सोना पड़ेगा, दिन में सोना पड़ेगा तो आपकी शक्कर बढ़ेगी। तो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखिए कि नींद प्रॉपर लीजिए। इसके बाद की इंपॉर्टेंट हेल्थ टिप आपके लिए है कि आपको एक्सरसाइज अच्छे से करना है। अभी जिस जिसको डायबिटीज़ हुआ है उसके नसीब में एक्सरसाइज करना यह लिखा हुआ है। Ayurvedshastra में भी बताया है कि जिन्हें डायबिटीज़ होता है उन्होंने यात्रा करनी चाहिए, सौ सौ दो सौ दो सौ किलोमीटर चलना चाहिए ऐसे बताया है, या फिर बहुत सारा मेहनत का काम करना चाहिए, या फिर किसी के यहाँ पे नौकर के स्वरूप में रहना चाहिए, उसका दिन भर में उसका काम करना चाहिए, ऐसे बताया है। माने क्या होता है कि जितना आप एक्सरसाइज करेंगे उतना आपका जो कैलोरी है वो आपका खर्चा होएगा और आपका शरीर जो है वो शरीर दृढ़ बनेगा। डायबिटीज़ में ज़्यादा कर कर मांस और मेद इन धातुओं की दृष्टि होती है और अगर आप व्यायाम करेंगे ना तो ये धातु जो होते हैं वो अच्छे होते हैं। आप देखेंगे तो डायबिटीज़ जैसे जैसे पुराना होता है वैसे ये मांस और मेद धातु दुष्ट होने के वजह से बहुत सारे लोगों को डायबिटिक फुट होता है, डायबिटिक गैंग्रीन होता है, उनको इन्फेक्शन होता है, पीठ पर इन्फेक्शन होता है जिसे कार्बनकल बोलते हैं। तो ऐसी समस्याएं होती है। तो इसके लिए क्या बहुत ज़रूरी है, एक्सरसाइज। आपका एज कैसा है, आप आपका 50 है, 60 है, उसके हिसाब से आपको कौन सा एक्सरसाइज जम रहा है, आपको वॉक जम रहा है, जॉगिंग जम रहा है, जिम में जाकर आपको वेट ट्रेनिंग करना जम रहा है, आपको योगा जम रहा है, कौन सा भी जो एक्सरसाइज आपको पॉसिबल हो रहा है, आपको अच्छा लगता है, वो आप एक्सरसाइज करिए। मिनिमम एक घंटा तो आपको एक्सरसाइज करना जरूरी है। तो ये एक चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद की इंपॉर्टेंट टिप आपके लिए है वो है स्ट्रेस आपको मैनेज करना है।
अभी आप देखेंगे कि काफ़ी सारे डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं वो हमें बोलते हैं कि डॉक्टर साहब, हम हमारे पूरे ज़िंदगी में हमने कभी मीठा खाया नहीं, हम लोग एक्सरसाइज भी रोज़ करते थे, हमारा बॉडी भी मेंटेन है, फिर भी हमें ये शक्कर का बीमारी कैसे हुआ, फिर भी हमें डायबिटीज़ क्यों हुआ? तो इसका कारण है दोस्तों स्ट्रेस। बहुत सारे लोगों को करियर का, फैमिली का स्ट्रेस होता है और स्ट्रेस जब अचानक से बहुत सारा बढ़ता है तो फिर उसका इम्पैक्ट जो है हमारे हार्मोन्स पे होता है। Ayurvedshastra के अनुसार अगर देखेंगे तो स्ट्रेस बढ़ने की वजह से शरीर में वात और पित्त ये दोष बढ़ते हैं। वात बढ़ता है, पित्त बढ़ता है और उसको, उसका जो परिणाम होता है वो अपने पूरे शरीर पर होता है और उसके कारण भी डायबिटीज़ होता है। तो ये एक चीज़ आपको समझनी चाहिए। अगर आपको स्ट्रेस है, टेंशन है, आपको मानसिक तान तनाव है, तो आपको उसको कैसे मैनेज करना है उसे सीखना चाहिए। इसके लिए योगा है, मेडिटेशन है, अभी काउंसलर्स भी है, ऑनलाइन काउंसलिंग भी चलती है, आप सर्च कर सकते हैं। तो उसमें वो लोग समझाते हैं कि कैसे आपको जो भी स्ट्रेस आया हुआ है उसको आपको कैसे हैंडल करना है। तो वो आप समझ के उसके ऊपर अगर काम करते हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल भी धीरे-धीरे कम होता है और स्ट्रेस लेवल जैसे ही कम होता है वैसे आपकी शक्कर की जो लेवल है, ब्लड शुगर की जो लेवल है वो भी कम होने लगती है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखिए। स्ट्रेस अगर आपको है, टेंशन है, तो आपको उसको कम करना बेहद आपके डायबिटीज़ के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो ये टिप जो है ये आप हमेशा ध्यान में रखिए। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो मैंने आपको सात टिप्स बताए इसे आप ध्यान में रखिए। डायबिटीज़ में इन चीज़ों को अवॉइड करना या फिर एक्सरसाइज करना, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। दोस्तों ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारा ये वीडियो लाइक करें। ये जो वीडियो है ये बहुत सारे लोगों तक आप शेयर भी कर सकते हैं, जिसके वजह से डायबिटीज़ के बारे में अवेयरनेस जो है वो बहुत सारे लोगों तक आ जाएगा, बहुत सारे लोगों में लोगों में अवेयरनेस निर्माण हो जाएगा। तो इसके हिसाब से आप शेयर भी करिए। दोस्तों अभी यहीं पर रुकता हूँ, आगे चलकर कुछ नया वीडियो लेकर आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक धन्यवाद।